ललितपुर लाइव टीवी में आपका स्वागत। आज हम ललितपुर मुख्यालय के ग्राम पिपरिया में मौजूद हैं। यहाँ पर जो खेती हुई है, उड़द की खेती हुई है, लेकिन बाढ़ और पानी की वजह से खेती पूरी तरह से बर्बाद हो चुकी है। आप देख सकते हैं फसल के माध्यम से किस तरह से खेती बर्बाद हो चुकी है। उड़दा पूरी तरह से पानी में गल चुके हैं और हमारा जो जनपद मुख्यालय के पिपरिया गांव का जो किसान है, कृषक है, जिसे हम अन्नदाता कहते हैं, वो अन्न अन्न के लिए तरस रहा है और पूरी फसल बर्बाद होने से उसका भरण पोषण, उससे बच्चों की पढ़ाई, उसके पूरे वर्ष वर्ष की आजीविका का साधन पूरी तरह से नष्ट हो चुका है। हम आपको ले चलते हैं उन किसानों की ओर जो हमारी माताएं बहनें जो उड़द की फसल काटने के लिए आती तो हैं। आज जानकारी मिली है, जानकारी मिली है कि जब वह उड़द की फसल काट रही हैं तो मजदूरों के माध्यम से मालूम पड़ता है कि ढाई सौ रुपये कटिंग के लगते हैं और ऐसा पता भी पड़ता है कि जिस खेत से दस पच्चीस बोरा निकलते थे, आज उस खेत से एक बोरा उड़दा निकल रहा है, वह भी पूरी तरह से नष्ट वाला उड़दा निकल रहा है। तो उनकी उड़दे की जो खेती है वह पूरी तरह से धाराशाही हो चुकी है। और धाराशाही उड़दा की खेती की वजह से उनके परिवार और उनके बच्चे पालन पोषण के लिए तरस रहे हैं। आप देख सकते हैं ये खेत से लौट रहे हमारे कुछ मजदूर भाई हैं जो खेत से अपना काम करके लौट रहे हैं। हम इनसे ही कुछ बात करते हैं। इनमें से हमारी कुछ माताएं बहनें हैं जो अपने परिवार के बच्चों के साथ आई। आप कहाँ?
हाँ मेरे खेत में कुछ नहीं हुआ साहब ढाई हज़ार ढाई सौ रुपया मजदूरी है। जिस खेत में पच्चीस बोरा उर्दा करते हैं उसमें एक बोरा उर्दा करते हैं। बरसात के लिए पूरे उर्दा सड़ गए हैं। सरकार मुझे कोई मदद नहीं दे रहा है।
क्या नाम है आपका, कौन से गांव से हैं?
मथुरा बाई है जिलानी पिपरिया डोंगरा।
आपका बताएं माता जी।
कुछ नहीं हुआ, पानी गिर गया, बारिश बहुत ज़्यादा हो गई, जिस खेत में ज़्यादा
इस तरह से बहुत सी माताएं बहनें हैं और बहुत से पुरुष हैं जो कृषक हैं, किसान हैं और खेती पर आश्रित हैं। आप देख सकते हैं हाथ में जो हंसिया है, जो काटने का हथियार है, और वह पूरी तरह से अब नर्वस हुए हैं और नर्वस होकर अपने खेत से लौट रहे हैं। और उन माता बहनों का ये कहना है कि सरकार उन्हें किसी तरह की फैसिलिटी या किसी तरह का सहयोग नहीं दे रही है, लेकिन वह हम उनसे ही बात करना चाहते हैं कि उनको क्या है। आप बताएं माता जी, बोलें आपकी खेती उड़दा की कैसी हुई है?
अब हमारी उड़दा की खेती पूरी बह गई, पानी ज़्यादा गिर गया। अब क्या खाएँगे बच्चे हो कुछ नहीं कराया।
आप तो आप आपने सरकार से जो योजनाएं चल रही उसमें किसी से कहा आपने?
हमने अब किसी से नहीं कहा आज ही बोले हम।
इस तरह से हमारी जो खेती के संबंध में जो लोग हैं, हमारे जो इस खेत के खलिहान के रक्षक कहें या सहयोगी कहें, हमारे सरदार जी हैं जो इस खेत के लिए सब कुछ करते हैं, हम इनसे ही बात करते हैं।
हाँ सर, हम हमने पच्चीस एकड़ में उड़दा मूंग बोए हैं। हमें उड़दा से कछु नहीं मिले। लेबर उल्टा ढाई सौ तीन सौ रुपये लेबर लेती है और खेत खलिहान बिल्कुल खाली धरे हैं। अब जिससे किसान से, जिस सेठ से पैसे हमने उधार लिए हैं उसे कैसे बचाएँगे?
आपने जो सूदकार से साहूकार से जो पैसा लिखे उसे चुकाने में आपको तकलीफ हो रही है, लेकिन शासन की भी बहुत योजनाएं हैं, उसके लिए आप सहयोग क्यों नहीं?
तकलीफ़ तो हो रही है, हम कहाँ से चुकाएँगे उसको? हमें हमें उससे कुछ नहीं, कभी मिला नहीं आज तक।
नहीं, आप योजनाओं के लिए डीएम से मुख्यालय जाके कृषि विभाग में कहीं बात गए हैं आप, तो आपको क्या लाभ मिला?
हाओ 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 गए। कछु नहीं मिले आज तक तो कुछ मिले नहीं।
इनका कहना है हम कृषि विभाग गए और मुख्यालय गए और अपनी समस्या बताई, लेकिन उस समस्या के आप ये देख सकते हैं ये किसान है, इसका ये शरीर है, शरीर में जितने हाड़ हैं उतना मांस नहीं है। क्यों? क्योंकि उनकी उड़दा की फसल पूरी तरह से नष्ट हो चुकी है। आप बताएं दादा, क्या नाम है आपकी?
अजीत नाम हमारा।
फसल कैसी हुई है?
फसल में कुछ नहीं है बचा।
तो अब क्या करेंगे आप?
हमें हमें तो हमें भी दो हज़ार रुपये जम रहे थे नहीं मिले हमको हैं दे और नहीं हाँ हाँ वो हाँ हाँ हाँ।
अच्छा, जो किसान का जो बीमा होता था, लाभ होता, वो नहीं मिल रहा है। इस तरह से तमाम योजनाएं, तमाम व्यवस्थाएं अव्यवस्था के रूप में किसानों के लिए हो रही हैं। इसी तरह से जनपद मुख्यालय में अनेक लोग अनेक लोग अनेक प्रकार की घटनाक्रम कर रहे हैं, आत्मघात कर रहे हैं, मौत को अपना हार समझकर गले लगा रहे हैं और यह लीला समाज कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें ऐसा महसूस हो रहा है कि फसल बर्बाद होने की वजह से, खेती बाड़ी बर्बाद होने की वजह से हम कहीं से भी अपने बच्चों का लालन पालन पोषण नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे में कुछ नेता होते हैं, किसान नेता, हमारे बीच में गजेंद्र सिंह हैट्रिक प्रधान पिपरिया सलैया के हैं, उन्होंने भी किसानों के लिए कुछ किया है, मैं उनसे ही बात करता हूँ।
बहुत ही दयनीय स्थिति है, बहुत ही तकलीफ़ होती है, दर्द होता है। इस संदर्भ में हमने एक बहुत ही बड़ा आंदोलन जो है लखनऊ पर भी किया था। दस हज़ार ग्राम प्रधानों ने, लगभग दस हज़ार से ज़्यादा थे, ये तो आंदोलन आंदोलन किया था। कैबिनेट मंत्री जी तो ज्ञापन भी दिया था इस संबंध में, उन्होंने आश्वासन दिया था, लेकिन सरकारें सिर्फ जांच का आश्वासन देती हैं। इसके बाद हमने जो है पच्चीस तारीख को अभी ललितपुर तुबन प्रांगण में बहुत बड़ा आंदोलन दिया। इसमें हजारों की संख्या में करीब पाँच दस हज़ार किसान वहाँ इकट्ठे हुए, क्योंकि इतनी भारी बारिश हुई, एक महीने बारिश में कोई रुकावट नहीं हुई। जिस समय हमने किसान की रैली की थी उस समय के बाद पंद्रह दिनों लगातार बारिश हुई है। तो फसल की इतनी दयनीय स्थिति है तो फसल टोटल स्वाहा समाप्त हो चुकी है, पूरी तरह सड़ चुकी है। लेकिन खेतों की सफाई ना की जाए तो अगली जुताई और बुआई नहीं हो सकती है। किसान बहुत ही कर्ज में टूट चुका है।
हमारा साहब ये प्रश्न है कि आगामी समय में आपका संगठन इन किसानों के हित में जो भुखमरी की कगार पर हैं, फसल खराब होने पर, ऐसी स्थिति में आपका संगठन आप क्या करेंगे सरकार से?
जी जी। हमारी किसान यूनियन लोक जनशक्ति पार्टी थी जो पंद्रह तारीख को अभी विशाल लखनऊ में धरना है, उसमें सार मान के हमारे बिंदु हैं तो जिस तरीके से आप हमसे बीमा की किस्त लेते हैं, हमारा हर किसान किसान कार्ड बनवाता है।
उसके क्या बिंदु हैं मांग के?
हम अपनी आत्मरक्षा आत्मरक्षा के लिए भी बीमा करते हैं तो बराबर कंपनी बीमा देती है। लेकिन हमारी जो फसल बीमा है उसका भी हमारा मानक जो है, जिस आधार पर बैंक हमारा किसान क्रेडिट कार्ड बनाती है, तो एक एकड़ पर लगभग जो है बीस हज़ार तीस हज़ार रुपये हमारा जो प्रॉफिट मानती है।
दूसरा बिंदु क्या रहेगा?
दूसरा बिंदु है, सरकार को हम लोग हर तरीके से हर टैक्स देते हैं। हम बीज लाते हैं उस पर भी टैक्स दे रहे हैं, खाद लाते हैं उस पर भी टैक्स दे रहे हैं, डीजल ले रहे हैं उस पर भी टैक्स दे रहे हैं, हर मशीनरी ले रहे हैं उस पर भी टैक्स दे रहे हैं, पाइप ले रहे हैं उस पर भी टैक्स दे रहे हैं।
टैक्स देने के बाद सरकार आपको कोई सहयोग नहीं दे रही।
टैक्स देने के बाद सरकार से हमें पहली बार इतनी विडम्बना हुई है, इतनी तकलीफ हो रही है, तो फसल पूरी तरह नष्ट हो चुकी है। तो सरकार एक उचित जो है मुआवजा, किसान छोटा हो या बड़ा हो, किसान है तर्ज में सभी हैं, तो कम से कम दस हज़ार रुपये प्रति एकड़, कम से कम, ज़्यादा भी नहीं कहते हम, इतना हो जाए कि किसान जीने लायक हो जाए। दस हज़ार रुपये प्रति एकड़ मुआवजा उत्तर प्रदेश सरकार, केंद्र सरकार, हमारे माननीय मुख्यमंत्री योगी जी और हमारे जनप्रतिनिधि दल जिलाधिकारी महोदय जी और हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी, इस पर काफ़ी गौर करते हुए हम लोगों की मदद करें तो किसान हमारा जिंदा हो जाएगा। हमारे विधायक गण, ललितपुर के सांसद गण अनुराग शर्मा जी, विधायक जी माननीय मन्नू लाल मनोहर लाल जी पंत, हमारे जो राज्य मंत्री जी हैं, राम रतन कुशवाहा जी जो हमारे सदर विधायक जी हैं।
तो आपने जो प्रतिनिधियों के नाम लिए, इनका आपका कभी मदद के तौर पर, किसी स्थिति के तौर पर कभी मौका मुआयना जो फसल बर्बाद हुई, ऐसा हुआ कभी?
अभी हम लोगों के एरिया में तो नहीं आए हैं, तो हमें कोई ऐसी जानकारी नहीं मिली।
किसी तरह के जनप्रतिनिधियों का इस फसल बर्बादी में मौका मुआयना नहीं होना और उनके दुखों को नहीं बांटना इस बात का प्रतीक है कि जो माननीय प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी और केंद्र के प्रधानमंत्री मोदी जी का जो नारा है सबका विकास सबका साथ, और विभिन्न प्रकार की योजनाएँ जो किसानों के लिए चल रही हैं वह हवा हवाई हैं, क्योंकि उनके ही जनप्रतिनिधि जब मौके मुआयना नहीं करते नुकसान का और उनके संदर्भ में उनको दुखों को नहीं बांटते हैं, तो कहाँ का विकास कहाँ का नारा। यह तो हमें ऐसा लगता है कि हवा हवाई है। अगर यही चलता रहा तो आने वाले समय में चुनाव का क्या हर्ष होगा वो अलग बात है, लेकिन वर्तमान में किसानों का हर्ष क्या हो रहा है ये हमें देखने लायक है। मैं आपको दिखाता हूँ मौके पर ये बच्चा है, देखिए इसकी फस जो शर्ट है वो फटी हुई है और चेहरा को मासूमियत को देख सकते हैं कि कहीं ना कहीं ये परेशान हाल है और परिवार जो परेशान है उसका एक सदस्य है। ऐसे मासूम बच्चों के साथ उनकी जो माँ है, उनकी दादी है, उनके परिवार के लोग हैं और उनके सभी जो हमारे किसान भाई हैं जो एकजुट होकर आज मुकाम पर खड़े हैं कि हम कहीं ना कहीं से परेशान हैं। इनकी परेशानी को मिटाने वाला सरकार का जो महकमा है, जो उनकी एजेंसी है, जिला प्रशासन या उनके प्रतिनिधि हैं, तो ऐसे में स्थिति में क्या बोल रही हैं माता जी?
ये बोल रहा है कि इतने इतने बच्चा लेके मजदूर पेट भरते हैं, खाने को कुछ नहीं बचा है और पानी बारिश बहुत ज़्यादा हो गई है।
जे मुख्यालय का ग्राम पिपरिया, ऐसे कई गांव हैं मुख्यालय में जहां पर इस तरह की बर्बादी हुई है पानी की वजह से, बारिश की वजह से, बाढ़ की वजह से। तो हम ये चाहते हैं ललितपुर लाइव टीवी के माध्यम से कि शासन प्रशासन और शासन प्रशासन की एजेंसी, जिला प्रशासन, उनके प्रतिनिधि, विधायक, सांसद और भी जो ग्राम प्रधान अन्य लोग हैं, वह इनका दुख बांटें, इनकी तकलीफ बांटें और इनके नुकसान की भरपाई करने के लिए शासन प्रशासन से इनकी वकालत करें, पत्र लिखें, जिससे इनकी समस्या दूर हो सके। इतना ही इस ललितपुर लाइव टीवी के माध्यम से संदेश है। मैं ललितपुर लाइव टीवी से मनोज जैन के साथ रवि चुनगी की रिपोर्ट।